हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल knowledge FataFat में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले यूपी scholarship 2020 के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, इस वीडियो में कंप्लीट बात करेंगे यूपी scholarship करेक्शन 2020 के बारे में। तो फ्रेंड्स, बहुत सारे छात्र कमेंट करके पूछ रहे थे कि सर हमारा फॉर्म सभी जगह सही है, मतलब हर जगह से सही है। वे जब करेक्शन का फॉर्म ओपन कर रहे हैं तो उनका उन्होंने मैच किया कि उनका सब फॉर्म सही फिलअप किया गया, डेट ऑफ बर्थ हुआ, इनरोलमेंट नंबर सब कुछ सही, लेकिन फिर भी उनमें U I D number is invalid बता रहा है, enrolment number is not match बता रहा है, डेट ऑफ बर्थ गलत बता रही है। तो ऐसा क्यों हो रहा है, उनके डाउट हम क्लियर करेंगे कि अगर आप में भी ये शो हो रहा है, आपका फॉर्म पूरा पूरा सही है, तो आपको क्या करना चाहिए। कंप्लीट इस वीडियो में हम आपके डाउट क्लियर करेंगे। आपके अंदर जो भी डर है कि सर हमारा फॉर्म सब सही है लेकिन फिर भी ऐसा शो हो रहा है, तो आपको क्या करना चाहिए, जल्दी से करेंगे तभी सही होगा, आपको scholarship मिल सकेगी। इसके बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों साथ ही आप अपना scholarship का स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं, क्योंकि आपका scholarship का स्टेटस आ चुका है, और आप कहां से पता करेंगे कि आपका scholarship का फॉर्म कॉलेज लेवल से वेरीफाई हुआ है कि नहीं हुआ है, डिस्ट्रिक्ट लेवल से फॉरवर्ड हुआ है कि नहीं हुआ है। डिस्ट्रिक्ट लेवल से जब फॉर्म आपका फॉरवर्ड होता है तब आपको scholarship मिलती है। तो कैसे आप देख सकते हो कि भाई आपका फॉर्म कहाँ तक, किस लेवल तक सही सलामत पहुँचा है, इसके बारे में कंप्लीट बात करेंगे। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही नॉलेजेबल होने वाली है, वीडियो को लास्ट तक बिना स्किप किए हुए देखिएगा, हर एक पार्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो दोस्तों अगर चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि आपको इसमें कुछ नया सीखने को मिलेगा। तो चलिए आपको बताते हैं आपको करेक्शन कहाँ से करना है और जो आप में प्रॉब्लम आ रही है उसको कैसे सॉल्व करना है। तो फ्रेंड्स सिंपली आपको क्रोम ब्राउज़र पर सर्च कर लेना सरकारी जॉब फाइंड डॉट कॉम। यहाँ पर आपको पहले वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, तो आप इस नए इंटरफेस पर पहुँच जाएंगे। आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे की तरफ आना है, यहाँ पर आपको कई सारे लिंक दिखाई देंगे। यूपी scholarship status 2020-21, UP scholarship correction form. तो आपको simply UP scholarship correction form ये ग्रे कलर के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड्स आपके सामने फिर से एक नया इंटरफेस ओपन होके आएगा। आप स्क्रॉल करते हुए नीचे की तरफ जाएंगे तो यहाँ पर यूपी scholarship से रिलेटेड अगर कोई भी लेटेस्ट अपडेट आती है तो आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो यहाँ पर आप देखिए एससी से रिलेटेड कुछ अपडेट आई, करेक्शन की डेट इनकी बढ़ गई है, 1 से 10 तक हो गई है, ये कुछ अपडेट आई है। तो हम बात करते हैं कि आप करेक्शन कहाँ से कर सकते हैं और जो आपकी प्रॉब्लम है कैसे सॉल्व करनी है। तो यहाँ पर आपको देखिए कई सारे लिंक दिखाई दे रहे हैं, log in for correction, fresh renewal, pre matric के लिए, इंटरमीडिएट के लिए, पोस्ट अदर देन इंटर। आप यूपी scholarship की ऑफिशियल साइट से भी कर सकते हैं, लेकिन आपको यहाँ पर ईजी होगा। तो यहाँ पर आप देखिए मैं आपको करके दिखाने वाला हूँ log in for correction post matric other than inter, मतलब ट्वेल्थ के बाद वाला ग्रेजुएशन का। तो यहाँ पर आपको कैटेगरी सेलेक्ट करनी है, फ्रेश हो तो फ्रेश पर, रिन्यूअल है तो रिन्यूअल पर। तो हम रिन्यूअल है तो रिन्यूअल पर हम क्लिक कर देते हैं। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर देखिए इस पेज पर पहुँच जाएंगे, छात्रवृत्ति एवं शुल्क प्रतिपूर्ति ऑनलाइन प्रणाली उत्तर प्रदेश। यहाँ पर आपको देखिए आवेदन का प्रकार, नवीनीकरण, रिन्यूअल आपको ऑलरेडी फिलअप करके आ जाएगा। दसमोत्तर post matric other than inter, यहाँ आपको आपको रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करना है, डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है, आपका पासवर्ड फिल करना है, कैप्चा कोड फिल करके सबमिट कर देना। तो चलिए हम इसको फिल करके फिर आपको बताते हैं।
तो फ्रेंड्स जैसे ही मैंने फिलअप किया, आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके सामने ये इंटरफेस ओपन होके आ जाएगा। रजिस्ट्रेशन करें, यहाँ पर आप देखिए जो आपका स्क्रूटिनी रिजल्ट का ऑप्शन था वो हट चुका है। यहाँ पर आपको शो हो रहा है आधार प्रमाणीकरण की स्थिति, डेमोग्राफिक प्रमाणीकरण, यहाँ पर ग्रीन टिक सही का टिक लगा है, ओटीपी प्रमाणीकरण सही का टिक, मतलब सब कुछ सही है। अभी आवेदन पत्र को संशोधित करें, यहाँ पर ब्लैक कलर में आपको दिखाई दे रहा होगा लास्ट वाला ऑप्शन। अगर आपको करेक्शन करना लग रहा है कुछ गलत है तो आप यहाँ से करेक्शन कर सकते हैं सिंपली इस पर क्लिक करके। फिलहाल मैं आपको बात यहाँ से क्लिक करके नहीं दिखाऊंगा, मैं मुझे करेक्शन नहीं करना, आपको करना तो आप कर सकते हैं। तो आप जैसे ही अगर आवेदन पत्र को संशोधित करने वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो छात्र देख रहे हैं कि उनका सब कुछ सही, फिर भी ये सब U I D number is invalid, enrolment number is not match. तो आपको क्या करना है, जो भी प्रॉब्लम हो रही है, आपको लग रहा है आपका फॉर्म सही है, अगर नहीं सही है तो करेक्शन करके उसको सबमिट करिए। सबमिट करके फाइनल प्रिंट निकालिए, अपने कॉलेज में ज़रूर जमा करिएगा। एक बात ध्यान रखिए, आपको फाइनल प्रिंट जरूर करेक्शन करने के बाद सबमिट करना है। टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट के बाद जो भी प्रूफ लगते हैं उसके साथ आपको इसका फाइनल सबमिट करना है प्रिंट निकाल के। अगर सब कुछ सही है फिर भी शो हो रहा है तो उसके लिए आपको एक काम करना है, जो भी आपकी एरर आ रही है उसका फोटोकॉपी लेना है, टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट लेनी है और अपने फर्स्ट ईयर की रिजल्ट की मार्कशीट की फ़ोटोकॉपी लेनी है। इसको लेकर एक एप्लीकेशन अपने कॉलेज में जमा कर देना है, वो आपके कॉलेज वाले ठीक कर देंगे। इतना आपको काम करना है। टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, फर्स्ट ईयर की मार्कशीट का फ़ोटोकॉपी, मतलब तीनों का फ़ोटोकॉपी एक एप्लीकेशन के साथ अपने कॉलेज वालों को दे दीजिए। जैसा कि आपको पता होगा आपके कॉलेज में scholarship का अलग डिपार्ट होता होगा, उनको आप ये जमा कर देंगे तो आपकी ये प्रॉब्लम सही हो जाएगी। अब हम बात करते हैं स्टेटस कहाँ चेक कर सकते हैं। आवेदन पत्र की स्थिति जानने के लिए यहाँ क्लिक करें, ऊपर दिखाई दे रहा है ग्रीन कलर में। तो फिलहाल आपका स्टेटस अगर शो हो रहा होगा, आ गया होगा, तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो शो होने लगेगा। फिलहाल इसमें अभी तक मेरा स्टेटस शो नहीं हो रहा है। अगर शो होता है तो आपको साफ-साफ पता चल जाता है कि आपका scholarship का फॉर्म कॉलेज लेवल से वेरीफाई हुआ कि नहीं हुआ, डिस्ट्रिक्ट लेवल से फॉरवर्ड हुआ कि नहीं हुआ, मतलब आपका scholarship का फॉर्म कहाँ तक पहुँचा आपको साफ-साफ इसमें शो करने लगेगा। क्या कुछ गड़बड़ी है सब कुछ साफ साफ शो करने लगेगा। आपको पता चल जाएगा कि आपका फॉर्म कहाँ पहुँचा, scholarship आनी है कि नहीं आई, पूरा क्लियर। तो यहाँ से आप जाके चेक कर सकते हैं। तो यही कुछ अपडेट थी जो आपकी आई होप कि आपके अंदर जो प्रॉब्लम थी कि sir U I D number invalid ये सब बता रहा है, इनके लिए आप एक ही काम करें, जैसा कि मैंने बताया टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट, आपको फर्स्ट ईयर की मार्कशीट, जो एरर आ रही है उसका स्क्रीनशॉट मतलब मार के उसकी फोटोकॉपी निकाल के एप्लीकेशन साथ अपने कॉलेज में जमा कर दीजिए। इतना काम करिए आप। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद। अगर कोई और scholarship से रिलेटेड छोटी बड़ी लेटेस्ट अपडेट आती है तो मैं आपको वीडियो के माध्यम से जरूर बताऊंगा। बस एक काम करिए, चैनल को FataFat से सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दिया करो यार। Thank you.